यहाँ पे हम बात करने वाले किसकी, डब्ल्यू पी ए टू की। डब्ल्यू पी ए का मतलब हो जाता है वाईफाई प्रोटेक्टेड एक्सेस, यानी टू मतलब हो जाता है उसका वर्जन का प्रकार, जो वाईफाई से संबंधित सारी चीज़ों के लिए यहाँ पर उपयोग किया जाता है। यानी कि जो डिवाइस है आपकी, जिसमें आप देखोगे तो एक सिक्योरिटी प्रोटोकॉल है। जो डब्ल्यू पी ए क्या है, एक सिक्योरिटी प्रोटोकॉल है जो वायरलेस नेटवर्क, वायरलेस नेटवर्क मान लो मोबाइल है, लैपटॉप है, या फिर जहाँ पे भी आप वायरलेस नेटवर्क का उपयोग करते हो उसमें इंटरनेट ट्रैफिक को प्रोटेक्ट करने का काम करता है डब्ल्यू पी ए, यानी कि वाईफाई प्रोटेक्टेड एक्सेस प्रोटोकॉल। इसके अलावा यह डाटा को खंगालने यानी कि खोजने या सर्च करने के लिए एन्क्रिप्शन तकनीक का उपयोग करते हैं ताकि हैकर्स इसे समझ ना सके। डब्ल्यू पी ए जो होता है wifi protected access security protocol की सेकंड जनरेशन, और इसे 2004 में डब्ल्यू पी ए के अपग्रेडेड वर्जन के रूप में यहाँ पे पेश किया गया था। यानी कि डब्ल्यू पी ए पहले था, फिर साथ में क्या आने लगा, टू लख है, यानी कि अपग्रेड हो गया वर्जन। इसके अलावा डब्ल्यू पी ए जो है एन्क्रिप्शन के लिए एक तकनीक का यूज़ करता है जिसका नाम है एडवांस एन्क्रिप्शन सिस्टम, जिसे ए ई एस जो मेथड है वो बोला जाता है। और दो सौ छप्पन बिट की जो की होती है उसको उपयोग कर, कर दिया जाता है। इसके दो सिंपल मोड होते हैं, जैसे एक बोलें तो W P A two P S K यानी कि पर्सनल मोड या प्री शेयर्ड की होती है। जैसे आप यहाँ देखोगे पर्सनल जो मोड होता है या प्री शेयर्ड की का एक डायग्राम दिया है। इसके अलावा जो एक्सेस है, एक्सेस के लिए एक शेयर्ड पासकोड का उपयोग करता है। आमतौर पर घरों में, घर के एनवायरनमेंट में इसका उपयोग किया जाता है। पास फ्रेज, फ्रेज या फिर हम बोलें तो ये जो है पी एस के के बीच में अंतर करने के लिए की की लंबाई तिरसठ कैरेक्टर तक सीमित रखता है। दूसरा जो मोड होता है वो होता है four way handshake. Encryption key उत्पन्न करने के लिए एक महत्वपूर्ण प्रक्रिया है। एक क्रैक यानी कि की रीइंस्टॉलेशन अटैक जो होता है उससे पीड़ित को जो होता है यानी कि जो भी ग्रसित हुआ उससे, उसको पहले से ही उपयोग में आने वाली जो की है उसको रीइंस्टॉलिंग करने के लिए धोखा देकर इस प्रक्रिया की कमजोरी का फ़ायदा उठाया जाता है। और यह हमला विशेष रूप से लाइनक्स और एंड्रॉयड 6.0 का या फिर इससे आगे के जो विरुद्ध प्रभावी है उसके ऊपर प्रभावी किया जाता है। डब्ल्यू पी ए टू जो है 2006 से सभी वेरीफाइड जो वाईफाई हार्डवेयर है, जितने भी वायरलेस डिवाइसेस है जिसमें वाईफाई है, उसके लिए एक नियमित सुविधा प्रदान की जा रही है। और हाल ही के वर्षों में व्यवसाय यानी जो बिजनेस होते हैं और अन्य संगठन उनके लिए काफ़ी ज़्यादा इसको पसंद किया जा रहा है। किसको, जो वाईफाई यानी कि वाईफाई प्रोटेक्टेड एक्सेस टू जो प्रोटोकॉल है, वाईफाई प्रोटेक्टेड प्रोटोकॉल, ठीक है, इसका उपयोग किया जा रहा है।